Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हमको परफेक्ट तरीके से पालक को कैसे Blanch करना है ताकि वो अपना हरा कलर ना छोड़े। जनरली जब हम पालक को बॉईल करते हैं ना तो वो हल्का सा कलर छोड़ देती है, पीली सी हो जाती है, ग्रीन नहीं रहती है। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि वो एकदम ग्रीन कैसे रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, एक गड्डी पालक ले ली है, उसको अच्छी तरीके से धो लिया है दो से तीन बार। उसके बाद पानी गर्म किया है एक पतीला भर के, और उसमें जैसे ही बॉईल आ जाए ना उसके बाद जो हमने पालक वॉश करके रखी हुई है उसको ऐड कर देंगे। अभी ये ऊपर ऊपर तक आ गई है, लेकिन ये अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी थोड़ी देर के बाद जब ये पकना चालू होगी। चम्मच से हम थोड़ा सा उसको दबा देंगे ताकि वो अच्छी तरीके से पानी में डूब जाए। देखिए इसको इस तरीके से दबा देंगे। उसके बाद ना गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और हम आठ से दस मिनट के लिए हम इसको बॉईल करेंगे। बीच-बीच में चम्मच से इसको हल्का हल, हल्के हल्के हाथ से इसको दबा देंगे। आठ दस मिनट में पालक एकदम अच्छी तरीके से बॉईल हो जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। बस अब हमने क्या किया है, गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और एक बोल में मैंने यहाँ पे ढेर सारे आइस क्यूब्स ले लिए हैं। उसके बाद आइस क्यूब्स जो हैं उसमें मैंने दो से तीन ग्लास पानी डाला है। हमें एक बोल भर के बर्फ़ का पानी बनाना है एक्चुअली में। ये देखिए इस तरीके से हम बना लेंगे। उसके बाद ये जो पालक है बॉईल हो गई है अच्छे से। अब हम इसको ये जो पानी है बर्फ़ का इसमें डाल देंगे। एकदम गरम-गरम पालक हमको ठंडे पानी में डालनी है। ये देखिए जस्ट इस तरीके से आपको करना है। बाकी की बची हुई पालक भी हम ऐसे ही इसमें मिला देंगे और थोड़ा सा चम्मच से दबा देंगे हल्के हल्के हाथों से। दो मिनट, दो से तीन मिनट लगेंगे इसमें और ये पालक पूरी तरीके से ठंडी हो जाएगी। जैसे ही पालक पूरी तरीके से ठंडी हो जाए ना, उसके बाद इसको निकाल के हम एक छन्नी में ले लेंगे और पानी छान देंगे। ये देखिए इसको मैंने छन्नी में ले लिया है। अब ये पूरी तरीके से ठंडी हो चुकी है। इसके बाद इसको मिक्सर जार में लेकर हम पीस लेंगे, एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे इसका। अच्छी तरीके से ना इसको पीस लेंगे बारीक एकदम। अच्छी तरीके से पिस गई है ये पालक। ये देखिए एकदम ग्रीन कलर आया है इसका, इसने बिल्कुल भी अपना कलर लूज़ नहीं किया है। तो ये इस ट्रिक से अगर आप पालक को Blanch करते हैं तो आपकी पालक बहुत अच्छी बनेगी, एकदम ग्रीन कलर आएगा। आप palak paneer बनाएं, lasuni palak बनाएं, आलू के साथ पालक बना के खाएं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है ये। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को Like, शेयर एंड Comment करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।